नमस्ते दोस्तों, मैं आशा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे Asha's mindful living YouTube channel पर। मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा। आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा। अब बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। हेलो दोस्तों, आप सभी का Asha's mindful living चैनल पर स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट और आज हम बात करने जा रहे हैं चुकंदर, स्वाद और सेहत का रंगीन संगम, बीटरूट के फायदे के बारे में। चुकंदर, जिसे वैज्ञानिक रूप से बीटा वल्गेरिस के नाम से जाना जाता है, एक जड़ वाली सब्जी है जिसका उपयोग आमतौर पर इसके जीवंत रंग, मिट्टी जैसा स्वाद और कई पोषण संबंधित लाभों के लिए किया जाता है। यह अमरेंथेसी परिवार से संबंधित है और इसकी खेती इसके खाने योग्य जड़ के लिए की जाती है, जो लाल, बैंगनी, पीले और यहाँ तक कि सफ़ेद रंग के विभिन्न रंगों में आ सकती है। चुकंदर खाने के फायदे। हृदय स्वास्थ्य। चुकंदर में मौजूद नाइट्रेट रक्त वाहिकाओं को आराम देने में मदद कर सकते हैं, जिससे रक्त प्रवाह में सुधार होता है और संभावित रूप से रक्तचाप कम होता है, जिससे समग्र हृदय स्वास्थ्य में मदद मिलती है। बेहतर एथलेटिक प्रदर्शन। चुकंदर में मौजूद नाइट्रेट व्यायाम के दौरान ऑक्सीजन के उपयोग को बढ़ा सकते हैं, जिससे संभावित रूप से सहन शक्ति और प्रदर्शन में वृद्धि हो सकती है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर। चुकंदर बीटासाइनिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जो ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करने और पुरानी बीमारियों के खतरों को कम करने में मदद कर सकता है। सूजन में कमी। चुकंदर में मौजूद बीटालेन्स में सूजन रोधी गुण होते हैं, जो सूजन और संबंधित स्वास्थ्य समस्याओं को कम करने में मदद कर सकते हैं। पाचन स्वास्थ्य। चुकंदर की फाइबर सामग्री स्वस्थ पाचन का समर्थन करती है और कब्ज को ठीक करने में मदद कर सकती है। कैंसर की रोकथाम। चुकंदर के एंटीऑक्सीडेंट और सूजन रोधी यौगिक कुछ कैंसर के जोखिम को कम करने में योगदान कर सकते हैं। एनीमिया की रोकथाम। चुकंदर आयरन और फोलेट का एक अच्छा स्रोत है, जो लाल रक्त कोशिका उत्पादन और एनीमिया की रोकथाम के लिए महत्वपूर्ण है। बुढ़ापा रोधी प्रभाव। चुकंदर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट ऑक्सीडेटिव तनाव से लड़कर और स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देकर उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करने में मदद कर सकते हैं। नेत्र स्वास्थ्य, चुकंदर में एंटीऑक्सीडेंट विशेष रूप से ल्यूटिन और जैक्सैंथिन स्वास्थ्य दृष्टि बनाए रखने में योगदान कर सकते हैं। वजन प्रबंधन, चुकंदर का फाइबर और कम कैलोरी सामग्री तृप्ति को बढ़ावा देने और पाचन का समर्थन करके वजन को नियंत्रित करने में सहायक हो सकती है। मधुमेह प्रबंधन, चुकंदर की फाइबर सामग्री और संभावित रक्त शर्करा विनियमन गुण रक्त शर्करा के स्तर को प्रबंधित करने में सहायता कर सकते हैं। बुढ़ापा रोधी प्रभाव, चुकंदर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट ऑक्सीडेटिव तनाव से लड़कर और स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देकर उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करने में मदद कर सकते हैं। चुकंदर का उपयोग करने के कुछ सामान्य तरीके। चुकंदर एक बहुमुखी सब्जी है जिसका उपयोग विभिन्न तरीकों से किया जा सकता है, जैसे कच्चा, उबला हुआ, भाप में पकाया हुआ, भुना हुआ, हलवा बनाकर, स्मूथीज, रस, अचार। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स, लाइक, शेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिए गए बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।